Hello students, welcome to Smart Education Academy. मैं मुशीर खान आपके लिए लेके आया हूँ आज मैं इस वीडियो में environment के करंट अफेयर्स जो हमारे मई मंथ से रिलेटेड हैं। यानी कि आज हम अपने इस वीडियो में सारे उन environment के करंट अफेयर्स की बात करेंगे जो कि हमारे मंथ ऑफ मई में हमें देखने को मिले न्यूज़ में। तो जितने जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं और जो जो हमें उनकी यूटिलिटी दिखती है और जो जो ऐसे टॉपिक्स के हमारे एग्जाम में उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो उन सारे टॉपिक्स को हम बात करेंगे अपने आज इस वीडियो में। सबसे पहले जब हम स्टार्ट करते हैं तो बात करते हैं कि जो लक्षद्वीप डेवलपमेंट अथॉरिटी का क्रिएशन हुआ। अब अगर लक्षद्वीप की जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है, अब जैसे कि आप इसके नाम से ही समझ पा रहे होंगे, ये एक डेवलपमेंट अथॉरिटी है। अब जैसे कि लक्षद्वीप है वो एक यूनियन टेरिटरी है और एक बहुत छोटी सी, मतलब अगर आप इसको देखें तो ये 28 स्क्वायर किलोमीटर पे, कहीं पे आपको ये 29 और कहीं पे 31 स्क्वायर किलोमीटर की ये टेरिटरी सुनने को मिलेगी। अब लक्षद्वीप में जैसे कि एक छोटी सी टेरिटरी है, अब वहाँ पर भी कुछ डेवलपमेंट होना चाहिए। अब डेवलपमेंट इन द सेंस ये नहीं कि हम वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ का सेटअप कर देंगे, लेकिन जो वो रीजन है जहाँ पर उससे जुड़े हुए जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका हम एक्सप्लॉयटेशन करेंगे और अपने लक्षद्वीप को हम एक बेटर टेरिटरी के रूप में और एक ये कहा जा सके कि एक डेवलप्ड टेरिटरी के रूप में उसको बढ़ाएंगे आगे। तो इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट बात तो आपको ये बात जाननी है कि जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटर, अब जैसे कि आपको सबको पता होगा कि जो यूनियन टेरिटरीज़ हैं उनके लिए एक हमारा एडमिनिस्ट्रेटर होता है। अब जो एडमिनिस्ट्रेटर होगा तो जो एडमिनिस्ट्रेटर है तो वो उस प्रदेश का एक प्रधान है। तो सबसे पहले जो इसको अपॉइंट किया गया है उसके रूप में, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि लक्षद्वीप डेवलपमेंट अथॉरिटी का भी एक एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट किया गया है जिनका नाम है प्रफुल्ल खोड़ा पटेल। तो ये बात आप इसकी ज़रूर ध्यान रखिएगा। और देखिए लक्षद्वीप है अगर, तो लक्षद्वीप के अंदर जैसे छोटे-छोटे कुछ आइलैंड्स हैं जो आते हैं, तो ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। जैसे कि एक नाम आता है एड्रोट, तो मैं ये कुछ आपको आइलैंड्स लिख रहा हूँ जिन आइलैंड्स के बारे में आप ज़रूर याद रखिएगा। ऐसे ही किल्तन है, कदमत है, कवरती है, तो ये हमारे बहुत इम्पॉर्टेंट। और अगर आप देखें तो इन दोनों तीनों के नाम पे, यानी कि किल्तन, कदमत और कवरती, तो ये हमारे एक इंडियन नवल शिप्स भी हैं। तो ये बात आप इस लक्षद्वीप की जो ये छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं इनको भी ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसमें हमें कुछ बहुत ज़्यादा डीपली तो नहीं पूछा जा सकता है, लेकिन अगर लक्षद्वीप से रिलेटेड क्वेश्चन बनेगा तो इट मे बी पॉसिबल कि वहाँ की फिजिकल ज्योग्राफी या पॉलिटिकल ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन बन जाए। तो जो लक्षद्वीप डेवलपमेंट अथॉरिटी है इसका आपको याद रखना है कि जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं वो प्रफुल्ल खोड़ा पटेल हैं। नेक्स्ट देखते हैं, range of all the invasive white flies increases. तो ये कुछ यहाँ पर एक ऐसा टॉपिक है जिसको मैंने पढ़ के आपको बताया है, range of all the invasive white flies increases.
तो सबसे पहले जैसे वाइट फ्लाइज़ की बात करते हैं तो ये हमारी एक कॉमन फ्लाइज़ होती हैं और ये जो डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स के जो फूड होते हैं ये उन्हीं पर ही अपना जीवन यापन करती हैं। तो वाइट फ्लाइज़ के लिए आप एक बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो हमारा जैसे कुछ जैसे हमने अपनी स्पेशीज़ हैं, कुछ वैरायटीज़ हैं, तो एक नाम आता है बीटी कॉटन का। तो जो ये बीटी कॉटन है इसके ऊपर कोई भी इंसेक्ट्स या फिर कुछ ऐसे ये कहा जाए कि जो हमारे कीट हैं वो इम्पैक्ट नहीं डालते हैं, लेकिन वाइट फ्लाइज जो हैं वो एक ऐसा हमारे इंसेक्ट फैमिली में आते हैं जो कि डेफिनेटली हमारे बीटी कॉटन को भी इम्पैक्ट पहुंचा सकते हैं। तो हुआ कुछ ऐसा था कि जो रिसेंटली अगर हम देखें तो वाइट फ्लाइज काफ़ी न्यूज़ में बने रहे और ये एक प्रकार से जैसे हमारे फ्रूट्स के कई सारे प्लांट्स हैं, फ्रूट्स के प्लांट्स हैं, उन सबको ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और डिस्ट्रॉय इन द सेंस क्योंकि ये तो एक कीट है तो ये धीरे धीरे सारी फसलों को क्या कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। तो ये इसलिए न्यूज़ में बने रहे। तो आपको बस वाइट फ्लाई से रिगार्डिंग अगर कोई बात आती है तो आप उसको ज़रूर ध्यान रखिएगा कि बीटी कॉटन के लिए भी, मतलब बीटी कॉटन भी वाइट फ्लाइज के लिए रेजिस्टेंट नहीं है। अब देखें, जैसे अगर मैं बात करता हूँ ए सेवेंटी सिक्स, तो ये जो नाम है, जैसे यूपीएससी को अगर हम देखें तो यूपीएससी में ऐसा बहुत बार देखा जाता है कि जैसे उन्होंने कुछ आपसे, जैसे ये लिखा है ए सेवेंटी सिक्स, तो ए सेवेंटी सिक्स में वो आपको फोर ऑप्शन देंगे। वो कहेंगे कि ये कोई शिप है, या फिर ये कोई गुआवा की वैरायटी है, या फिर ये कोई वॉल्केनो है, या फिर ये एक आइसबर्ग है। तो जैसे एक छोटी सी बात ए सेवेंटी सिक्स, तो बस वो कहेंगे A seventy six recently in news, तो व्हाट इज़ दिस। तो यहाँ पर आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात बस एक ये याद रखनी है कि ए सेवेंटी सिक्स जो है वो एक हमारा आइसबर्ग है, ठीक है। और ये जो हमारा ए सेवेंटी थ्री आइसबर्ग है, इसके बारे में आप इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो ये आइसबर्ग है हमारा, ये अंटार्कटिका के रीजन में है और जो वेडल सी का पोर्शन है। ये कुछ इतना मतलब हम मैंने इसकी आपको लोकेशन भी बता दी कि ए सेवेंटी थ्री जो हमें मिलेगा वो कहाँ पर मिलेगा, ओ सॉरी ए सेवेंटी सिक्स। तो ए सेवेंटी सिक्स का जो आइसबर्ग है ये हमें अंटार्कटिका रीजन में मिलेगा और कहाँ पर, जो वेडल सी के आसपास का क्षेत्र है ये वहाँ पर। तो ये रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए आया था कि ये एक बड़ा पार्ट है जो कि टूट गया है और जो ये टूट के और ये अंटार्कटिका के अबव रीजन में जो हमारा ओशियानिक यानी कि जो वाटर पार्ट है ये वहाँ पर फ्लोट करने लगा। तो इसलिए इसको वर्ल्ड का और मतलब इसको माना गया है कि ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा आइसबर्ग भी है। तो बस यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी है, A seventy six is an iceberg. दूसरी बात आपको ये याद रखनी है कि ये लोकेशन इसकी कहाँ है, तो वो अंटार्कटिका रीजन में।
फिर और अगर कोई सी की बात आए तो आप उसको याद रखिएगा वेडल सी। बस दो बात आपको अगर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसको मैं समझता हूँ तो वो आप यही याद रखिएगा, A seventy six is an iceberg और दूसरा लोकेशन इसका अंटार्कटिका। अब देखते हैं एक और टॉपिक था जो हमारा मई में काफ़ी चर्चा में बना रहा, तो वो हमारा ग्रेट निकोबार आइलैंड। अब देखिए ग्रेट निकोबार आइलैंड के लिए डेवलपमेंट के लिए जो हमारा नीति आयोग है, नीति आयोग ने रिसेंटली एक अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट दिया। अब जैसे कि डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट, तो ये जो हमारा जैसे ये कहा जाए कि जैसे ग्रेट निकोबार रीजन है, अंडमान रीजन है, तो ये एक हॉटस्पॉट रीजन है। अब देखिए हॉटस्पॉट रीजन है, यहाँ पर इसका मतलब बायोडाइवर्सिटी कैसी है, बहुत हाई है। अब बायोडाइवर्सिटी हाई है तो आप वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ का तो सेटअप कर नहीं सकते, क्योंकि डेफिनेटली उन इंडस्ट्रीज़ का इम्पैक्ट ये होगा कि जो वो रीजन है उस रीजन में जो स्पेशीज़ हैं और बायोडाइवर्सिटीज़ हैं वो टोटल डिस्ट्रॉय हो जाएंगी। तो रिसेंटली हुआ ये है कि जो Environment अप्रेजल कमेटी है और जो हमारा ministry of environment and forest and climate change है, इसने जो नीति आयोग का एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट दिया है नीति आयोग ने ग्रेटर निकोबार आइलैंड को डेवलप करने के लिए, तो इन्होंने क्या किया, अप्रूवल दिया है। अब देखिए जो अप्रूवल है तो उसमें क्या होगा, कुछ ये बातें बताई जाएंगी कि किस तरह से हमारा निकोबार आइलैंड को अगर हम डेवलप करते हैं तो उसके क्या इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट्स पड़ेंगे। तो इसके लिए देखिए आप Environment अप्रेजल कमेटी, ठीक है, और ये जो Environment अप्रेजल कमेटी है ये किसके लिए काम कर रही है, ministry of environment forest and climate change के लिए। जो नीति आयोग है उसने अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट दी है जो हमारा निकोबार रीजन है उसमें डेवलपमेंट के लिए। तो Environment अप्रेजल कमेटी हमेशा हमें ये बताती है कि हाँ ये प्रोजेक्ट यहाँ पर अगर हम स्टार्ट करेंगे तो इसके इतने इम्पैक्ट हो सकते हैं, कितने इम्पैक्ट्स को मिनिमाइज़ किया जा सकता है और कितने इम्पैक्ट्स इसके अंदर ऐसे होंगे जो काफ़ी डेंजरस हैं। ठीक, तो यहाँ पर मैंने आपको ये सारी बातें डिटेल में बताई। अब देखिए एक बात आप ज़रूर याद रखिएगा, जैसे कई बार ऐसा होता है कि जैसे न्यूज़ में इस तरह के टॉपिक्स आते हैं तो स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि अब हम इसमें कुछ ऐसा मिल नहीं रहा है कि जिसको वो तैयार करें, या फिर वो इस ही रिपोर्ट में इतनी ज़्यादा डिटेल में अपनी टाइम लगा देते हैं उसको पढ़ने में, जिससे उनका बहुत अधिक समय कंज्यूम हो जाता है। तो यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो बस आप ये याद रखिएगा कि जो हमारा ग्रेट निकोबार आइलैंड रीजन है, जो नीति आयोग ने अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट दिया है उसमें ग्रेट निकोबार रीजन को एक मैरीटाइम और स्टार्टअप हब बनाने के लिए बात की गई है। तो देखिए सबसे पहली बात मैरीटाइम हब। दूसरी चीज़ अगर हम देखें तो यहाँ पर एक गैलेथिया बे है।
और इस गैलेथिया बे में एक पोर्ट का डेवलपमेंट या फिर ये कहा जाएगा कि कंस्ट्रक्शन ऑफ द पोर्ट होगा इस गैलेथिया बे रीजन में। अब बस हमें यही बात याद रखनी है कि देखिए अगर ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन पूछता है यूपीएससी तो हमें गैलेथिया बे जो है, अगर इसकी लोकेशन की बात आए तो हम सबसे पहले हमसे अगर क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो वो ये कि गैलेथिया बे की लोकेशन क्या है। तो इट शुड बी आपको पता होना चाहिए कि गैलेथिया बे हमारा अंडमान और निकोबार रीजन्स में लोकेटेड है और वो भी ग्रेट निकोबार रीजन में। देखिए अब जैसे इशू है यहाँ पर ये हो रहा है कि जो यहाँ की लोकल जनसंख्या है वो काफ़ी एजिटेशन कर रही है, और एजिटेशन इन द सेंस कि वो ये कह रही है कि यहाँ पर कुछ भी ऐसे डेवलपमेंट नहीं होने चाहिए, क्योंकि आप देखें अंडमान और निकोबार के अंदर जितना भी रीजन है ये हमारा ट्राइबल रीजन है, तो ट्राइब्स को डेवलपमेंट से दूर रखा जाता है। अब लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हम डेवलपमेंट करने को बिल्कुल, या फिर हम ये कहें कि हम डेवलपमेंट को बंद कर दें, क्योंकि हमें कुछ ना कुछ तो अपॉर्चुनिटीज़ को सर्च करते रहना है। तो जहाँ तक पॉसिबल हो हमें अपॉर्चुनिटीज़ पे वर्क करना है और उसको इस तरह से डेवलप करना है कि उसका Environment पे इम्पैक्ट बहुत कम हो। तो देखिए जो हमारा नीति आयोग का प्रोजेक्ट आया है ग्रेट निकोबार आइलैंड के लिए, तो हमने उसको भी समझ लिया एज वेल, हमें गैलेथिया बे के बारे में पता चल गया, और साथ ही साथ जो हमें दूसरा बात पता चली वो ये कि ग्रेट निकोबार रीजन को कैसे डेवलप करने की बात की जा रही है, एक मैरीटाइम और एक स्टार्टअप हब के रूप में डेवलप करने की बात की जा रही है। नेक्स्ट देखते हैं, अब हमारा जैसे इको सेंसिटिव जोन यानी कि जो हमारा थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी है, तो इसके सराउंडिंग रीजन को इको सेंसिटिव जोन जो है वो डिक्लेयर किया गया है ministry of environment forest and climate change के द्वारा। अब देखिए इको सेंसिटिव जोन, तो यहाँ पर मैं आपको एक बात ये बता देता हूँ, इसको आप ध्यान रखिएगा। जैसे ये हमारी फ्लेमिंगो सेंचुरी है, तो इसके अराउंड में एक बफर जोन क्रिएट करी जाती है, और जो ये बफर जोन होती है यही क्या कहलाती है, इको सेंसिटिव जोन। और ये जो बफर जोन होती है इसको प्रोटेक्टेड एरियाज के अराउंड ही डिक्लेयर किया जाता है। अब जैसे कि थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी, तो इसके सराउंडिंग रीजन में इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर किया गया, और इको सेंसिटिव जोन जो होता है रीजन या फिर बफर रीजन, ये अराउंड 10 किलोमीटर तक के सराउंडिंग एरियाज में इसको माना या फिर इसको डिक्लेयर किया जाता है। तो देखिए अब यहाँ पर हमारे लिए सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो एक तो ये कि अगर आपसे डायरेक्टली ये पूछा जाए कि जो हमारा थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी है ये कहाँ पर है, तो इसका सीधा सा आंसर होगा हमारा महाराष्ट्र में। ठीक, दूसरी बात, अगर मैं आपको महाराष्ट्र की ही दूसरी मैरीटाइम सेंचुरी की बात करूं तो उसका नाम है मालवन सेंचुरी। ठीक, तो जैसे हमारी थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी, तो ये हमारी एक मैरीन सेंचुरी है। और ऐसे ही एक और है महाराष्ट्र में जिसका नाम है मालवन सेंचुरी। तो आपको इस टॉपिक को अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक हमारे लिए ये है कि थाने फ्लेमिंग थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी कहाँ पर लोकेटेड है, तो वो महाराष्ट्र में लोकेटेड है। मैंने आपको ये भी बता दिया एज वेल कि जो इको सेंसिटिव जोन्स हैं ये हमारे एक तरह से बफर जोन है। अब देखिए बफर जोन इसलिए बनाया जाता है, जैसे हमारा ये सराउंडिंग रीजन, अब जैसे कि देखिए ये तो बफर रीजन हो गया, और ये जो हमारे रीजन्स हैं ये हमारे डेवलपमेंट एरियाज हैं, यानी कि हम इनमें कुछ भी डेवलपमेंट कर सकते हैं। लेकिन जो हमारा ये 10 किलोमीटर वाला जो एरिया है इसके अंदर हम कोई भी ऐसी एक्टिविटीज़ नहीं करेंगे जिससे कि हमारा इस जो हमारा प्रोटेक्टेड एरिया है इस पे कोई भी प्रेशर डेवलप हो। तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। और अगर हम देखें तो महाराष्ट्र के मैं कुछ और आपको ऐसे प्रोटेक्टेड एरियाज़ के बारे में बता देता हूं। तो एक नाम आप याद रखिएगा, सह्याद्री टाइगर रिजर्व, ये भी हमारा महाराष्ट्र में है। मेलघाट टाइगर रिजर्व, ये भी हमारा महाराष्ट्र में है। नवेगांव नेशनल पार्क, ये भी हमारा महाराष्ट्र में है एज वेल। और जो कोयना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बोर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी हमारा महाराष्ट्र में है। तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व और संजय गांधी नेशनल पार्क, ये भी हमारा महाराष्ट्र में है। अगर आप देखें क्वेश्चंस को मैक्सिमम, तो देखिए जो हमारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं इनको अगर आप एक पूरी लिस्ट में बना के याद करते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि ये वेस्टेज ऑफ टाइम भी है और एज वेल ये बहुत ही ज़्यादा कंज्यूमिंग और एज वेल प्रेशराइजिंग है। आप बस कोशिश करिए, जैसे कि अभी थाने फ्ले थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी के बारे में बताया, एज वेल मैंने आपको मलावन के बारे में बताया। तो ये जो दो हमारे पास में सेंचुरीज़ हैं ये हमारे महाराष्ट्र में, तो इन दो को भी याद कर लिए। फिर जैसे कोयना रिवर है महाराष्ट्र में, तो उसको आप याद रख लिए कि वो कोयना कहाँ पर है, महाराष्ट्र में। बोर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी हमारी महाराष्ट्र में है। सह्याद्री आप सबको पता है कि वेस्टर्न घाट्स के रीजन में है, तो डेफिनेटली वो महाराष्ट्र में ही होगा। फिर ऐसे ही जैसे जैसे न्यूज़ में कोई टाइगर रिजर्व या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ आते चले जाएं तो आप उनको बस याद करते रहिए, ध्यान करते रहिए, तो एक टाइम में आप सारे के सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ और नेशनल पार्क्स और टाइगर रिजर्व्स को तो जान ही जाएंगे एटलीस्ट कि कौन सा कहाँ पर लोकेटेड है। फिर हमारे पास एक न्यूज़ आती है कि जिसमें आरबीआई ने recently network for greening the financial financial systems को ज्वाइन किया है।
तो देखिए यहाँ पे अगर क्वेश्चन कोई बनने के बात की जाए तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो हमें ये बात याद रखनी होगी कि जो network for greening the financial systems है ये क्या है। तो जैसे अगर आप देखें कोई भी एक इकोनॉमी है तो उस इकोनॉमी में इट मे बी पॉसिबल जैसे एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है तो कोल बेस्ड हो रही है, तो जो फाइनेंशियल सिस्टम्स हैं वो कहीं ना कहीं उस कोल बेस्ड इकोनॉमी को ही प्रमोट कर रहे हैं। तो जो हमारा network for greening the financial systems है ये एक ऐसा नेटवर्क जिसमें ये कहा जाता है कि जो हमारी इकोनॉमी है उसको एक लो कार्बन प्रोड्यूसिंग इकोनॉमी की तरफ लेके जाने का एक ऑब्जेक्टिव बनाया गया है। तो इसमें ये सिर्फ इंडिया के पर्सपेक्टिव से नहीं है, पूरे वर्ल्ड की जो इकोनॉमीज़ हैं उनके लिए बात की जा रही है। तो इसका एक सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बन सकता है वो एक तो ये कि जो हमारा network for greening the financial systems है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर है बैंको दे फ्रांस में। ये जो सिस्टम है ये हमारा क्रिएट किया गया था 2017 में पेरिस में, और पेरिस में एक समिट हुई थी वन प्लानेट समिट 2017 में। उससे ये कहा गया कि network for greening the financial systems को क्रिएट किया गया। फिर और बात करें अगर तो देखिए एक बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, जैसे network for greening the financial system, अब जैसे कि हमारा आरबीआई है तो आरबीआई ने इस सिस्टम को ज्वाइन कर लिया, तो आरबीआई वहाँ से क्या करेगा, ऐसे बहुत सारे जो नॉलेज है, जो सुपरविज़न है वो गेन करेगा, और गेन करने का बेनिफिट फिर उसको ये मिलेगा कि वो उन सारी नॉलेज को अपने इंडियन इकोनॉमी के सिस्टम्स में अप्लाई करेगा, जिससे जो हमारा इकोनॉमी है, जैसे कि आप सबको ये पता है कि जो हमारा इंडिया है ये कार्बन प्रोड्यूसर के रूप में अगर हम देखें तो एक बहुत हाई अमाउंट में कार्बन प्रोड्यूसिंग होती है इंडिया के थ्रू। अब इसको रिड्यूस करने के लिए, यानी कि एक लो कार्बन प्रोड्यूसिंग इकोनॉमी को बनने में ये सिस्टम क्या करेगा, मदद करेगा कि किस तरह से आरबीआई अपने फाइनेंशियल सिस्टम्स को डेवलप करे, कैसे लोन्स दे, किन सेक्टर्स में लोन दे, तो ये सब जो प्रमोशन किया जाएगा तो वो इस नॉलेज के थ्रू ही किया जा सकेगा जो उसको मिलेगी network for greening the financial systems के अंतर्गत। फिर देखें अगर तो देखिए एक हमारे पास रिसेंटली एक लोकेशन है जो हाईलाइट हुई मई मंथ में, जिसका बात कुछ ऐसी थी जैसे अन्नामलाई टाइगर रिजर्व। तो देखिए अन्नामलाई टाइगर रिजर्व ये हमारा तमिलनाडु में है और यहाँ पर एक कम्युनिटी है पुलायार। अब इस पुलायार कम्युनिटी में क्या होता है, एक एनुअल फेस्टिवल है जो ये लोग मनाते हैं और किसके संद मतलब किस भगवान के लिए, वैरा पट्टन भगवान के लिए। तो यहाँ पर एक ये कहा गया कि इस फेस्टिवल को मनाने के लिए रोक लगा दी गई और फिर जो ये पुलायार कम्युनिटी थी और जो इसके जो सब कम्युनिटी के मेंबर्स थे उनमें काफ़ी कुछ ये कहा गया कि रोष देखने को मिला। तो ये कम्युनिटी काफ़ी हाईलाइट हुई पुलायार। तो देखिए अगर शेड्यूल्ड ट्राइब्स के संदर्भ में बात की जाए तो आपको ये पता होना चाहिए कम्युनिटी कहाँ मिलेगी, तमिलनाडु में। फिर अन्नामलाई टाइगर रिजर्व से रिलेटेड है तो आपको ये भी पता होना चाहिए अन्नामलाई कहाँ पर है, तमिलनाडु में। अब कुछ और अगर हम प्रोटेक्टेड एरियाज़ की बात करें तमिलनाडु की तो उसमें नाम आता है मुकुर्ती नेशनल पार्क और गुइंदी नेशनल पार्क। और कुछ टाइगर रिजर्व्स हैं कलक्कड़, मुंडनथुराई, सत्या मंगलम और मुडुमलाई, ये तीनों ही टाइगर रिजर्व्स हैं। और चौथा मैंने आपको अनामलाई टाइगर रिजर्व बता दिया। तो ये कुछ ऐसी न्यूज़ थी जिसके कंटेक्स्ट में यानी कि जो फैक्चुअल क्वेश्चन बन सकता था तो मैंने आपको बताया कि किस तरह से ये क्वेश्चंस बन सकते हैं इस टॉपिक से जोड़कर। फिर हमारा एक नेक्स्ट टॉपिक यानी कि थर्ड आर्कटिक साइंस मिनिस्टेरियल जो कॉन्फ्रेंस हुई ये हमारी हुई जापान के, जो कि अगर देखा जाए एक को होस्ट किया गया आइलैंड के साथ में भी। तो जापान ने तो इसको फुल्ली होस्ट किया है, लेकिन इसका साथ में अगर को पार्टनर की बात की जाए तो आइसलैंड भी है, लेकिन जो इसकी लोकेशन है वो जापान ही है। अब ऑनलाइन हुआ है ये, तो ऑनलाइन इसके अंदर कई सारी ऐसी कंट्रीज़ थी जिन्होंने इसको पार्टिसिपेट किया और मेनली वो कंट्रीज़ हैं जो आर्कटिक से जुड़ी हुई हैं, यानी कि आर्कटिक ओशन वाले रीजन से। अब इसका जो थीम है, जैसे अगर इस टॉपिक पे क्वेश्चन बन सकते हैं तो वो may be possible statement wise कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं, या फिर आपसे डायरेक्टली ये पूछा जा सकता है कि third Arctic ministerial Arctic science ministerial conference कहाँ हुई। तो ये बात आप याद रखिएगा, जापान ने इसको होस्ट किया है आइसलैंड के साथ। थीम है इसका knowledge for a sustainable Arctic. अगर हम इस आर्कटिक साइंस मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस की बात करें तो जो सबसे पहली हुई थी वो 2016 में हुई यूएसए में। फिर Arctic science ministerial conference second जो हुई वो 2018 में हुई जर्मनी में। एंड आर्क की बात करें अगर तो देखिए अब आर्कटिक ओशन से जुड़े हुए कुछ ऐसी, मतलब ये कहा जाए कि कुछ इनिशिएटिव्स हैं जो इंडिया ने लिए हैं आर्कटिक ओशन के लिए। अब आर्कटिक ओशन में 2014 में इंडिया ने अपनी एक ऑब्जर्वेटरी थी जो सेटअप की है, और ये जो सेटअप की थी 2014 में, इसका नाम है इंड आर्क, यानी कि इंडियन और ARC मीन्स आर्कटिक। तो आप बस इतनी बात याद रखिए, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो आपसे ये पूछ सकता है कि आर्कटिक ओशन में जो इंडिया की ऑब्जर्वेटरी लगी है उसका क्या नाम है, तो आप उसको बताइएगा इंड आर्क। ऐसे ही अगर अंटार्कटिका की ऑब्जर्वेटरीज की बात की जाए तो वहाँ पर हमारे पास नाम आता है गंगोत्री, मैत्री, भागीरथी। जैसे कि अगर हम देखें तो ये हमारी कुछ ऐसी ऑब्जर्वेटरीज हैं जो अंटार्कटिका में लगी हैं। अब इन ऑब्जर्वेटरीज का जो मेन यूज़ है वो ये, जैसे आर्कटिक ओशन है, अंटार्कटिका का रीजन है, सदर्न ओशन है, तो वहाँ पर कोई भी ऐसी हलचल हो जिससे कि इंडियन ओशन पे इम्पैक्ट पड़ सकता है, तो ऐसी ऑब्जर्वेटरीज के थ्रू हम क्या करते हैं, रीड करते रहते हैं, लगातार एनालिसिस करते रहते हैं कि हमारे इंडियन ओशन में क्या इम्पैक्ट्स कुछ दिनों में देखने को मिल सकते हैं। तो ये भी बात आप याद रखिएगा, इन ऑब्जर्वेटरीज का क्या यूज़ है। फिर और देखें अगर, तो जो इंडिया है ये 2013 में जो आर्कटिक काउंसिल एक समूह है उसका एक ऑब्जर्वे, ऑब्जर्वर स्टेटस का मेंबर बना, यानी कि पर्यवेक्षक इसको दर्जा प्राप्त हुआ 2013 में। तो इस आर्कटिक काउंसिल की बात करें तो आर्कटिक काउंसिल में मेनली वो कंट्रीज आती हैं जो आर्कटिक ओशियन को सराउंडिंग रीजन्स में है, जैसे कि हमारा यूएसए है, कनाडा है, रशिया है, कुछ हमारे ऐसी कंट्रीज़ की बात की जाए। ऊपर अगर हम देखें तो नॉर्वे है, फिनलैंड है, स्वीडन है, ऐसे रीजन्स की बात करते हैं तो ये कंट्रीज सब आती हैं। तो इंडिया में इस ऑर्गेनाइजेशन में ऑब्जर्वर स्टेटस का दर्जा प्राप्त हुआ 2013 में। तो ये हमारा एक third Arctic science ministerial conference से जुड़ा हुआ कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे फैक्ट्स जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। फिर चलते हैं, अब जैसे कि मई मंथ की मैं बात कर रहा हूं तो ट्वेंटी सेकेंड में एक बहुत इंपॉर्टेंट डे है। इस दिन international day for biological diversity मनाया जाता है। अब देखिए जो हमारा इंटरनेशनल डे है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का, इसके संदर्भ में अगर हम बात करें तो देखिए ट्वेंटी सेकेंड मई को 1993 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में एक बायोडाइवर्सिटीज़ के जितने भी इश्यूज़ हैं उनकी अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए, अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए क्या हुआ, ये कहा जा रहा है कि कुछ मतलब इस पे रिजोल्यूशंस पास किए गए। तो ये जो दिन था ट्वेंटी सेकेंड मई का था और इसीलिए इस ट्वेंटी सेकेंड मई को इंटरनेशनल डे ऑन बायोडाइवर्सिटी के रूप में मनाया जाने लगा। इस बार का जो थीम है वो थीम है we are the part of the solutions. अब अगर हम डिकेड की बात करें तो देखिए जो 2011 से लेके 2020 तक का जो डिकेड है उसे डिकेड ऑन डाइवर्सिटी के रूप में डिक्लेयर किया गया था यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। फिर 2021 से 30 तक जो डिकेड है उसको डिक्लेयर किया गया है decade of ocean science for sustainable development. ठीक है, ऐसे ही 2030 21 से हम बात करें अगर 30 तक, तो देखिए 2021 से 30 तक का जो हमारा डिकेड है इसको डिक्लेयर किया गया है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन डिकेड के रूप में। तो ये जो अपकमिंग डिकेड्स हैं या फिर जो रिसेंट डिकेड्स हैं इनको आप ज़रूर याद रखिएगा। तो ये जो दो डिकेड्स को डिक्लेयर किया गया, मतलब डिकेड तो एक ही है 2021 से लेकर 2030 तक, तो इसमें एक तो इकोसिस्टम रिस्टोरेशन के रूप में डिक्लेयर किया गया है डिकेड, और दूसरा जो किया गया है वो ocean science for sustainable development. ऐसे ही हम और टॉपिक्स को जब डिस्कस करते चले जाएंगे तो मे बी पॉसिबल और हमें डिकेड्स डिक्लेयर होते हुए मिले तो हम उनके बारे में वहाँ पर चर्चा कर लेंगे। तो यहाँ पर बस आपको दो बातें याद रखनी है, इको सिस्टम रिस्टोरेशन की और ocean sciences for sustainable development की। तो ये हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था बायोडाइवर्सिटी से जुड़ा हुआ, और ये 1993 में हाईलाइट हुआ था। याद रखिएगा 1993 से हाईलाइट क्या हुआ, मैं ये कहता हूँ कि मनाया जाना स्टार्ट किया गया था। एक नेक्स्ट न्यूज़ है हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट, जिसमें हाल ही में मतलब मई मंथ में ये सुनने को मिला कि जो हमारे सुंदरलाल बहुगुणा थे इनकी डेथ हो गई। तो देखिए जो सुंदरलाल बहुगुणा है, सबसे पहली एक इंपॉर्टेंट बात आपको ये याद रखनी है, ये जुड़े हैं चिपको मूवमेंट से, और ये जो मूवमेंट है ये हमारा 1973 से स्टार्ट हुआ था, और ये 1973 वही ईयर है जहां से हमारा प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ है। ये भी बात आप ध्यान रखिएगा। फिर दूसरा देखें, जो हमारा चिपको मूवमेंट है ये एक नॉन वायलेंट मूवमेंट है जो कि चमोली डिस्ट्रिक्ट से स्टार्ट हुआ था। तो ये एक बात हमें ज़रूर याद रखनी चाहिए, क्योंकि अब सुंदरलाल बहुगुणा एक एनवायरमेंटलिस्ट हैं, तो यहाँ से अगर हम देखें तो हमें कुछ बातें इनके बारे में ज़रूर पता होनी चाहिए। तो इन्होंने चिपको मूवमेंट चलाया, कहाँ से? चमोली डिस्ट्रिक्ट में। और अपने इस हिमालयाज़ के रीजन्स की बात करें अगर, तो इस रीजन मतलब जो हिमालय का रीजन है ये काफ़ी फ्रेजाइल है, और इसके ऊपर मतलब गवर्नमेंट का अटेंशन लाने के लिए इन्होंने एक पैदल यात्रा भी की थी जो कि कश्मीर से कोहिमा तक थी। ठीक है, कोहिमा हमारा नाइन नागालैंड रीजन में है, और ये 1980 में की थी इन्होंने, अराउंड 4800 किलोमीटर के आसपास की ये इनकी यात्रा थी। और जो इनका एजिटेशन था वो एजिटेशन मेनली जो टिहरी डैम है भागीरथी नदी पर, उसे बनाने के लिए था, यानी कि उसको ना बनाया जाए। तो इनका जो एजिटेशन था वो हमारा टिहरी डैम को ना बनाने के लिए था। तो ये हमने सुंदरलाल बहुगुणा के कंटेक्स्ट में कुछ बातों को जाना।
फिर देखते हैं जैसे कि कॉप 28, तो देखिए कॉप 28 हमारी जो डिक्लेयर की गई है यूएनएफसीसी के द्वारा, वो डिक्लेयर की गई है 2023 में ये कॉप 28 होनी है और इसके लिए जो लोकेशन डिसाइड की गई है वो हमारा अबू धाबी। तो ये बात आपको ज़रूर याद रखनी है। तो ये जो कॉप्स हैं ना, इन कॉप्स के बारे में आपको ज़रूर याद रखना है, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको कुछ ऐसे भी बात करता हूँ जैसे कि कॉप 21 है तो ये हमारा पेरिस समिट है। फिर कॉप 22 है तो ये मराकेश में हुई थी समिट। फिर अगर हम 23 की बात करें तो बॉन जर्मनी में हुआ था। फिर 24 की बात करें तो कैटोवाइस पोलैंड में हुआ था। कॉप 25 की बात करें तो मैड्रिड स्पेन में हुआ था। कॉप 26 जो कि होना है नवंबर में, डिक्लेयर किया गया है ग्लासगो स्कॉटलैंड में। अभी तक ये मतलब इसको डिक्लेयर कर दिया गया था 2020 में होने के लिए, लेकिन ये नहीं हो सका था due to the Covid pandemic. तो इसको 2021 के लिए आगे बढ़ा दिया गया था। अब 2021 में ये जब हो जाएगी कॉन्फ्रेंस तो फिर कॉप 27 होगी, उसके लिए इजिप्ट को फाइनल किया गया है। अभी वेन्यू उसका इतना डिसाइड नहीं हुआ है, लेकिन वो भी मतलब ये है कि एज एक्सपेक्टेड होना है 2022 में। फिर कॉप 28 के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि ये 2023 में होना है और जो इसके लिए वेन्यू डिसाइड किया गया है वो अबू धाबी है। जो ये कॉप 28 है, कॉप 26 है, ये जो हमारा है ये हमारा यूएनएफसीसी का ही कॉन्फ्रेंस है। यानी कि अगर ये न्यूज़ में आता है तो आप ये समझिएगा जो अर्थ समिट हुआ था 1992 में, तो वहाँ से एक ट्रीटी साइन की गई थी जिसका नाम था United Nations Framework on Climate Change. ठीक है, ये U N F triple C है, United Nations Framework Convention on Climate Change. इसमें प्रेजेंट टाइम में 197 कंट्रीज हैं। और अगर हम देखें तो ये जो हमारा यूएनएफसीसी है, ये इसका, इससे कुछ इंपॉर्टेंट ट्रीटीज़ हैं, जैसे मैंने आपको बताया पेरिस एग्रीमेंट कॉप 21 ये 2015 में हुआ। फिर ऐसे ही अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें एक और ये क्योटो प्रोटोकॉल है जो 1997 में, ये थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हुआ है टाइपिंग का, तो क्योटो प्रोटोकॉल 1997 का है। तो इनसे ये डिफरेंट डिफरेंट जैसे कि कॉप्स होते हैं या कन्वेंशंस होती हैं, तो उससे जिस वेन्यू में होता है वहाँ पर अगर कोई एग्रीमेंट साइन हो गया तो हम उसको एग्रीमेंट के नाम से या फिर हम उस सिटी के एग्रीमेंट के नाम से जानने लगते हैं। जैसे कि कॉप 21 हुआ पेरिस में, तो वहाँ पर जो कंट्रीज़ में एग्रीमेंट हुआ उसे हम पेरिस एग्रीमेंट के नाम से भी जानने लगे। 1997 की बात करें अगर, तो क्योटो जो हमारा रीजन है या फिर हम बात करें एक सिटी की, ये जापान में है। तो यहाँ पर जब एक एग्रीमेंट साइन हुआ तो उसको हमने क्योटो प्रोटोकॉल का नाम दे दिया था। तो ये जो सिटीज़ हैं इनसे इनका एग्रीमेंट्स का नाम निकल आता है। सीक्वेंस मैंने आपको बता ही दिया, तो मे बी पॉसिबल जैसे यूपीएससी में मैच द फॉलोइंग में आपसे पूछ लें कॉप 26 का वेन्यू, कॉप 24 का वेन्यू, कॉप 21 का वेन्यू, क्योंकि ये रिसेंटली काफ़ी न्यूज़ में बना हुआ है काफ़ी दिनों से, क्योंकि जो हमारा क्योटो प्रोटोकॉल है इसकी डेडलाइन ख़त्म हो गई है। जो पेरिस एग्रीमेंट है इसको फोर्स में लेके आना, मतलब इसको अफेक्टेड फॉर्मेट में लेके आना है। तो कुछ ऐसे ये कहा जाए कि अभी क्लॉज हैं जो फाइनल नहीं हो पाए हैं डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्रीज़ के बीच में, तो उनको क्लियर करना है। तो ये हमारा जब सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी तो एग्जैक्टली जो हमारा पेरिस एग्रीमेंट है ये हमारा इम्प्लीमेंट हो जाएगा। फिर देखें एक हमारे पास टॉपिक है नेट ज़ीरो बाई 2050। तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी इसने एक नेट ज़ीरो, मतलब नेट ज़ीरो का इन द सेंस ये कि ज़ीरो एमिशन। अब ज़ीरो एमिशन जैसे कि आप यहाँ लिखा देख रहे हैं, balance between green house gas emissions produced, यहाँ पे ये बात आप ज़रूर याद रखिएगा, प्रोड्यूस और green house gas emissions taken out, यानी कि जो अब ग्रीन हाउस गैसेस एटमॉस्फेयर में आ गई हैं उसको हम अपने एटमॉस्फेयर से कैसे बाहर करें। तो इन दोनों के बीच का जो बैलेंस है वो हमारा क्या होगा, नेट ज़ीरो के फॉर्मेट होगा। तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिए। अब इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने नेट ज़ीरो का जो टारगेट डिसाइड किया है वो कितना किया है, 2050। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको ये याद रखनी है। अब इससे मदद ये मिलेगी कि हमारा जो टेम्परेचर है, ग्लोबल टेम्परेचर, उसको 1.5 डिग्री से आगे बढ़ने नहीं दिया जा सकेगा। तो एक तो बात ये आ गई। अब 1.5 तो एक कॉमन पॉइंट है, ये आप सबको अब तक याद हो चुका होगा कि बार बार जितने भी एग्रीमेंट्स और कन्वेंशंस की बात की जा रही है उसका सिर्फ एक ही टारगेट है कि जो हमारा ग्लोबल टेम्परेचर है उसको हम 1.5 डिग्री तक ही एक्सीड करने दें, उससे ज़्यादा उसे हम नहीं जाने दें। फिर अब हम थोड़ी सी बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की। तो इंटरनेशनल एनर्जी एसोसिएशन जो है, सॉरी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है, ये हमारा एक ऑटोनॉमस इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 1974 में। इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है। अब इंडिया के संदर्भ में अगर हम बात करते हैं तो इंडिया इसका एक एसोसिएट मेंबर है 2017 से। और एक ये बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है जो हर साल इशू करता है जिसका नाम है वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट। ठीक है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट था जिसको हमने जाना अपने इस रिपोर्ट या फिर हम इस ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू। अब बात करते हैं क्लाइमेट स्मार्ट पीपीपी यानी कि climate smart public private partnerships के बारे में।
अब देखिए जैसे कि हमारी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स हैं, तो अब क्लाइमेट स्मार्ट की बात हो रही है, तो यानी कि climate smart public private partnerships की बात यहाँ पे इस कंटेक्स्ट में की गई है, जैसे कि जो गवर्नमेंट जब किसी भी एक प्राइवेट एंटिटी के साथ में पार्टनरशिप करेगी तो इसका ये प्रयास होगा कि वो अधिक से अधिक जिस किसी भी एंटिटी में पार्टनरशिप करे तो वो एंटिटी कैसी होनी चाहिए, क्लाइमेट स्मार्ट, यानी कि इन द सेंस कि वो क्लाइमेट को लॉस पहुंचाने का जो उसका इनिशिएटिव्स हैं या फिर ये कहा जाए कि जो उसके इम्पैक्ट्स हैं क्लाइमेट को मिल रहे हैं उस इंडस्ट्री की वजह से, उस प्राइवेट एंटिटी की वजह से, उसे कम से कम रिड्यूस करना, यानी कि उसको मिनिमम लेवल पर लेके जाना। तो गवर्नमेंट अब जिस किसी के साथ भी इस तरह से ये कहा जाए कि जो ट्रिपल पी है या फिर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स हैं, तो वो जब कभी प्राइवेट एंटिटी के साथ करेगी तो उसका सेंस यही होगा कि मैक्सिमम लेवल पर उसे Environment फ्रेंडली बनाना, जैसे कि कार्बन के एमिशन हो रहे हों तो ऐसी टेक्निक्स का यूज़ किया जाए जिससे जो वहाँ पर कार्बन का एमिशन है वो बिल्कुल रिड्यूस हो जाए और ज़ीरो लेवल पर आने का प्रयास किया जाए। तो ये हमारा क्लाइमेट स्मार्ट पीपीपी की बात की गई है। अब देखिए इसमें क्या होगा, risk sharing between public and private actors. अब जैसे कि कहीं पे कितना रिस्क है किसी इंडस्ट्री में या किसी पार्टनरशिप में, तो उसको शेयर किया जाएगा। तो शेयर किया जाएगा यानी कि उसके रिस्क का मिनिमाइजेशन किया जा रहा है। कुछ फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स देने की बात की गई है। अब जैसे फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स ये कि जैसे एक ही इंडस्ट्री है, अब वो पॉल्यूशन पहले ज़्यादा करती थी लेकिन अब उसने धीरे धीरे क्या किया, कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स को अपनाया या कुछ ऐसे स्टेप्स लिए जिससे कि Environment का पॉल्यूशन कम हो गया, तो उसको कुछ फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स देने की बात की गई है। तो इस तरह से climate smart public private partnerships को बनाया जाना है। तो देखिए ये एक कंसेप्ट है जो इंडियन गवर्नमेंट लेके आई है, तो आप इस बात को अच्छे से समझिएगा। मे बी पॉसिबल जैसे ये जो क्वेश्चंस होते हैं आपके एक डेफिनेटिव फॉर्मेट में पूछे जाते हैं, तो आप इसको डेफिनेशन के पर्पज से याद रखिएगा बहुत अच्छे से कि जैसे फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स देने की बात की गई है, Environment पॉल्यूशन जो है उसके रिस्क को लो करने की बात की गई है। फिर देखें एक रिपोर्ट आई है हमारे पास मई मंथ में, प्रोटेक्टेड प्लानेट रिपोर्ट 2020। बस अब जैसे कि ये रिपोर्ट है तो आप सबसे पहले इसके बारे में एक बात ये याद रखिएगा कि इस रिपोर्ट को इशू किया है IUCN, International Union for Conservation of Nature, National Geographic Society और यूनेप्स की एक एजेंसी है वर्ल्ड कंजर्वेशन मॉनिटरिंग सेंटर।
इन चार ने मिलके इस प्रोटेक्टेड प्लानेट रिपोर्ट्स को दिया है। अब ये जो रिपोर्ट है क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि जो हमारा 1992 में कन्वेंशन हुआ था बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी पे, तो उसके बाद धीरे धीरे जैसे कॉप फाइव हुआ, कॉप टेन हुआ, तो 2010 में हमारा जो कन्वेंशन हुआ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का वो होता है नगोया में, और नगोया से ही फिर नगोया प्रोटोकॉल बन के सामने आया। इस प्रोटोकॉल में कुछ टारगेट्स थे जो डिसाइड किए गए। अब देखिए आईची टारगेट्स लॉन्ग टर्म भी थे और शॉर्ट टर्म भी थे। तो जो हमारा आईची टारगेट्स हैं जैसे 2010 में इनको अडॉप्ट किया गया। अब देखिए यहाँ पे लिखा है 2010 और 20, यानी कि कितने पीरियड के लिए, 2010 से 20 तक के लिए। तो जो ये हमारी प्रोटेक्टेड प्लानेट रिपोर्ट है, ये जो पिछले 10 साल यानी कि 2010 से 2020 तक जो आईची के टारगेट्स डिसाइड किए गए थे, ठीक है, इन टारगेट्स को मतलब एक तरह से ये कहा जाए कि ये इनका एक रिपोर्ट कार्ड है, और वो रिपोर्ट कार्ड क्या है, प्रोटेक्टेड प्लानेट रिपोर्ट। तो मे बी पॉसिबल आपसे स्टेटमेंट से काफ़ी ब्रीफली इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आपसे पूछा जा सके। तो आप ये बात याद रखिएगा, प्रोटेक्टेड प्लानेट रिपोर्ट किससे रिलेटेड है, आईची टारगेट से, जो कहाँ लिए गए थे, नगोया प्रोटोकॉल के अंतर्गत 2010 में, नेक्स्ट 10 इयर्स के लिए, 2010 से 2020 के लिए। फिर एक हमारे पास fly new fly ash utilisation rules आए हैं 2021 में। तो यहाँ पे सबसे कॉमन सी बात पहले आप याद रखिएगा कि जो हमारे इससे पहले फ्लाई ऐश यूटिलाइजेशन रूल्स आए थे वो 2016 में आए थे। अब दोबारा जब आए हैं तो वो 2021 में आए हैं। और इसको किसने इशू किया है, ministry of environment forest and climate change के लिए। अब जैसे कि हम देखें जो हमारे फ्लाई ऐश है तो इसका क्या होता है, जैसे सीमेंट इंडस्ट्री में यूज़ हो जाता है, जैसे थर्मल पावर प्लांट्स हैं तो वहाँ पे कोयला जलाया जाता है तो उसका ऐश बचता है, तो वो जो ऐश है उसको रीयूज़ किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ में। तो जैसे अब क्या किया जा रहा है कि पहले उस फ्लाई ऐश को कम यूटिलाइजेशन किया जा रहा था, यानी कि उसका वेस्टेज ज़्यादा हो जा रहा था, अब उसको गवर्नमेंट ने और फ्रेम किया है और उसका ये कहना है कि अब फ्लाई ऐश को और अधिक उपयोग किया जाएगा, यानी कि अब और सेगमेंट्स जो हैं खोल दिए गए हैं इस फ्लाई ऐश के लिए।
तो पहले फ्लाई ऐश को यूज़ किया जा रहा था, अगर देखा जाए सीमेंट इंडस्ट्री में, ब्रिक्स में, टाइल्स में, reclamation of low lying areas, यानी कि जो हमारे कुछ एरियाज़ नीचे थे तो वहाँ पे जाके ऐश की डंपिंग की जा रही थी जिससे कि उनको ऊपर उठाया जा सके। रोड्स में, फ्लाईओवर्स में, एग्रीकल्चर्स में इसका यूज़ बहुत अधिक नहीं हो रहा था, कंक्रीट वगैरह में कुछ यूज़ किया जा रहा था। तो इस तरह से अभी तक ये कहा जाता है कि about 83% ऑफ फ्लाई ऐश जो है वो यूटिलाइज होता है। अब उसको 100% fly ash utilisation in India by 2009, मतलब 2009 से इस बात को टारगेट में लिया गया था कि अब 100% फ्लाई ऐश का यूटिलाइजेशन किया जाएगा। तो इसी कंटेक्स्ट में धीरे-धीरे ये टारगेट बढ़ता चला गया और अब 2021 में भी इस बात को फिर अडॉप्ट किया गया है या फिर इस टारगेट को लिया गया है कि अब फ्लाई ऐश का 100% यूटिलाइजेशन किया जाएगा। फिर एक हमारे पास स्पेशीज़ है स्नो लेपर्ड। तो देखिए स्नो लेपर्ड का मैं साइंटिफिक नाम बता दे रहा हूँ पैंथेरा उनसिया। ये हमारा वल्नरेबल कैटेगरी में आता है IUCN की रेड लिस्ट के अंतर्गत। इंडिया में जो इसके कुछ पॉइंट्स हैं जहाँ पे ये मिलता है, स्पीति है हिमाचल प्रदेश में, नंदा देवी गंगोत्री उत्तराखंड में और खांगचंगडंगजा तवांग ये हमारा सिक्किम और कुछ अरुणाचल प्रदेश में। तो आप इसकी लोकेशंस को ज़रूर याद रखिएगा जहाँ पर ये मिलता है। प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड 2009 से चलाया गया, फिर हिमल संरक्षक 2020 से चलाया गया, फिर एक global snow leopard and ecosystem protection programme है, ये हमारा वर्ल्ड बैंक के साथ चलाया गया मिलकर 2013 में। एज वेल जो हमारा world wide fund for nature है उसका और इंडिया का कोलैबोरेशन में सेव आवर स्नो लेपर्ड्स के नाम से भी एक प्रोजेक्ट है जो चलाया गया। तो स्नो लेपर्ड के लिए आप इतनी इंफॉर्मेशन ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसकी लोकेशन जहाँ पर ये मिलता है, ठीक है। और मैंने आपको ये भी बता दिया कि जो हमारा 2000 मतलब नेशनल प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड है ये 2009 का है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। फिर एक और बात अगर हम करें तो हमें ये बात भी पता होना चाहिए कि जो हमारा global snow leopard and ecosystem protection programme है ये 2013 से चला है, ठीक है। और इंडिया इसका पार्ट है। और यहीं पे जो हमारा बिश्केक डिक्लेरेशन आया था 2017 में, वहीं से इंडिया ने इसको ज्वाइन किया था। और WWF India यानी कि world wide fund for nature और इंडिया ने मिलके क्या चलाया है, सेव आवर स्नो लेपर्ड, ठीक है। तो SOS, तो यहाँ पर कुछ बातें आपको ज़रूर याद रखनी है। एक तो इंडिया में इसकी लोकेशन, प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड, फिर एज वेल इंडिया के कंटेक्स्ट में कुछ बातें आपको कि इंडिया ने कब ज्वाइन किया, प्रोग्राम कब का है 2013 का, और world wide fund for India ये SOS की बात की गई है, ठीक है। तो ये हमारा स्नो लेपर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनका हमें पता होना चाहिए। अब देखिए यूज्ड कुकिंग ऑयल,
तो ये जो यूज्ड कुकिंग ऑयल है, इसने क्या किया है, जो हमारा जैसे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन है, इसने रिसेंटली स्टार्ट किया है जो हमारा डीजल है उसको ब्लेंड करना बायोडीजल से, और वो बायोडीजल काहे से बनेगा, हमारा यूज्ड कुकिंग ऑयल से बनेगा। अब यूज्ड कुकिंग ऑयल हम सब जानते हैं मैक्सिमम वेस्ट हो जाता है। अब जैसे कि स्वीट शॉप्स हैं, वहाँ पे समोसा फ्राई होता है, और ऐसे बहुत सारे, जैसे कि अगर आप देखें जो हमारे रोड साइड वेंडर्स हैं तो वहाँ पे स्ट्रीट फूड देखने को मिलता है जो हमारा यूज्ड कुकिंग ऑयल को, मतलब कुकिंग ऑयल को यूज़ करते हैं, पर धीरे धीरे वो ऑयल कैसा हो जाता है, टोटली डिस्ट्रॉय हो जाता है जब कार्बन उसमें बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो उस वेस्ट कुकिंग ऑयल से बायोडीजल को बनाना और उस बायोडीजल को ब्लेंड करना डीजल में, तो इसको स्टार्ट किया है हमारा Indian cooking sorry Indian Oil Corporation ने। ऐसे ही अगर आप देखें तो हमें कई सारी और ऐसी चीज़ें हैं जो बायोडीजल के रिगार्ड्स में जो हमारा इनिशिएटिव्स हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं अपने गवर्नमेंट के, और सिर्फ उसका एक ही ऑब्जेक्ट है या फिर एक ही टारगेट है कि बायोडीजल के कंजम्पशन को धीरे-धीरे बढ़ाया जाना। तो अभी रिसेंटली ये बात भी हो रही है कि 2030 तक बायोडीजल को और जो हमारा इथेनॉल है इसकी ब्लेंडिंग को 20 और 30% तक पहुंचा देना है 2030 तक। फिर मई मंथ में कुछ हमारे पास इम्पॉर्टेंट साइक्लोन्स हैं जो न्यूज़ में बने रहे। तो इसमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट जो साइक्लोन है उसका नाम है तौकते, जो हमारा अरेबियन सी रीजन में आया, ठीक है। और इसका जो नेमिंग है वो म्यांमार ने की है और जो कि एक जीको के नाम पे की गई है। तो gecko is a type of lizard, ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। नेमिंग किसने की है, तो मे बी पॉसिबल अगर आपसे ये पूछ लिया जाए तौकते किस रीजन में आया, तो तौकते आपको ये बात पता होना चाहिए जो हमारा अरेबियन सी रीजन है, यानी कि केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा वाला जो रीजन है वहाँ पर आया। दूसरा जो हमारा एक साइक्लोन देखने को मिला वो यास, जो कि हमारा बे ऑफ बंगाल में आया। इसकी जो नेमिंग है वो ओमान ने की है। तो ये ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं। अब इसी के कंटेक्स्ट में मैं आपको एक इंस्टीट्यूट है वो मैं बता देता हूँ, या फिर एक मैं प्रोजेक्ट है, national cyclone risk management project. ये हमारा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा चलाया जा रहा है और इन कोलैबोरेशन विद या फिर in assistance with World Bank. तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये जो प्रोजेक्ट है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा चलाया जा रहा है।
तो ये हमारा मई मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट Environment के करंट अफेयर्स थे वो मैंने आपको मोस्टली कवर किए। अगर आप इन सबको बहुत अच्छे से स्टडी करते हैं और इनके बारे में अधिक से अधिक आप इन्फॉर्मेशन जुटा पाते हैं तो मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको Environment से रिलेटेड इसी सेगमेंट से देखने को मिलेंगे। सो, हमारी इस वीडियो सीरीज़ को अधिक से अधिक लाइक भी करते रहिए मैं कहूँगा, और साथ ही साथ शेयर भी करते रहिए अपने फ्रेंड सर्कल्स में। So thank you all for watching and have a nice day.